औरेंटेशन प्रोग्राम के दूसरे भाग में वरिष्ट पत्रकारों ने जवाब दिये चात्रों के साथी साथ उन्होंने बताया कि कैसे आप अपने आपको बहतर बना सकते हैं पत्रकारिता में आईए आपको सुनाते हैं क्या कुछ का वरिष्ट पत्रकार एनकसीन मीडिया विकाव नहीं है इसे कोई नहीं खरीच सकता यह कहना था मास्कू मीडिया ओरिंटेशन प्रोग्राम 2015 में नए छात्र को संबोधित करने आये वरिष्ट पत्रकार N.K. सिंग का N.K. सिंग का कहना था कि मीडिया एक ऐसा बड़ा संस्थान है कि इसे खरीदने के वाकाद किसी भी बिजनसमैन या नेता में नहीं है तो वहीं पत्रकारों पर हो रहे हमले पर N.K. सिंग का कहना था कि अगर आप निडर और निस्वक्ष होकर पत्रकारिता करते हैं तो आपका कोई कुछ नहीं विगार सकता अन्ना हजारे जब हम दिखा रहे थे जब हम तूजी स्पेक्ट्रम दिखा रहे थे तो हिंदुस्तान के सबसे ताकतवर परिवार के खिलाब था ऐसा नहीं था कि वो कमजोर परिवार है लेकिन फिर भी हमने दिखाया तो ऐसा नहीं होता है इंडियन मीडिया बहुत ही ये जो कहा जाता है कि साथ बहुत ही दवी हुई है वो है ऐसा बिलकुल नहीं है कितनों को दाबेंगे, कितने अंबानी एक हजार अंबानी बिग जाएंगे तो भी मीडिया नहीं खरीद पाएंगे इसकी वजह है by sheer dint of its size इतना बड़ा हो गया है इंडियन मीडिया कि अब अंबानी पांसो बिग जाएंगे तो भी ये मीडिया बिख नहीं सकता अगर आपकी रिपोर्टिंग अनपाइस्ट है जेन्यून है मुझे याद है इलाहबाद में एक बहुत बड़े किसी अपराधी जो बाद में MP भी बना उसको हमने उसके खिलाफ कुछ किया था सिलीज तो उसने भरे प्रेस कॉंफरेंस में कहा कि साब अगर जिन्दगी में मैं पहली बार डरा हूँ तो आप से डरा हूँ तो मैंने कह लेकिन अब तो मुझे डर लग रहा है तो फैक्ट यह है कि अगर आपकी रिपोर्टिंग अलग है और वो पहचान में आ जाता है अगर आपने कोई इस तरह की रिपोर्टिंग की है जिसमें की कोई बाकी गंडा इन्वाल्मेंट है तो वो समझ में आ जाएगा और अगर नहीं है तो मुझे नहीं लगता कि आम तोर पे अपराधी अटेक आपको करता है जिले के लेविल पे ये हो रहा है हम लोग उसको लेके कंसर्ण है कि किया क्या जाए देश में फैल रहे ब्रस्टाचार पर बोलते वे वरिश्च पत्रकार एनके सिंग का कहना था कि आज की मीडिया इतना सक्रिय हो गई है कि इस देश में करप्शन करके कोई बच नहीं सकता क्योंकि आज मीडिया बहुत बड़ी हो गई है तो वहीं उन्होंने पिछली सरकार का चात्रों को उधारन भी दिया कि देखो मीडिया के चलते पिछली सरकार कैसे सत्ता से बाहर हो गई कि अभी किसी ने कहा कि वो सरकारों दूलिंग गर्बंट के खिलाफ करप्शन हम नहीं देते हैं नहीं साथ यह सरकार ही बदली है उसी वज़े से उस समय रूलिंग पार्टी ही थी और चार दिन अन्ना हजारे का जब आंदोलन मीडिया ने दिखाया सारे एड़टिस्मेंट चोड़के कोई हिल नहीं सकता करप्शन करके मेरा दावा है कि इस देश में अब करप्शन करके कोई चाहे बज जाए इंपॉसिबल पत्रकारिता के छेटर में अपना करियर शुरू करने के लिए मास्कू मीडिया के साथ अपनी पहली सीड़ी पर चड़ रहे चाथरों से वरिष्ट पत्रकार एंके सिंग ने अपना अनुभा उसाजा दिया और आगे बढ़ने के लिए कुछ टिप्स भी दिये साथी साथ छात्रों से कहा कि अगर अच्छा पत्रकार बनने के लिए जो सबसे ज़रूरी काम होता है वो होता है पढ़ना इसलिए आपको इस फ्रिल्ड में आने के लिए बहुत पढ़ना होगा इंस्टिचूशन्स नए नए इंस्टिचूशन्स डैवलप हो रहे हैं क्या हमारी ट्रेनिंग उन इंस्टिचूशन्स के बारे में है एक रिपोर्टर में मेरे जमाने में होता था मैं बहुत इतराज करता था आज भी है एक नया कोई रिपोर्टर आप किया से जाएगा उसक तक और अगले तीन महिने के अंदर उसका पारलियामेंट का पास बन जाएगा, वो पारलियामेंट जाने लगेगा, अब उसको लगता है कि जर्नलीजम का फाइनल तो यहां है अब तो कुछ इसके बाद करना ही नहीं है, इसके बाद वो प्रेस क्लब बैठने लगेगा जब कि हमें पार्लियमेंट तक आने में 25 साल लगे थे जब तक आप कटी फटी लाशे नहीं देखेंगे मौर्चवरी में जाके जब तक आप लोवर लेवल इंस्टिशूशन को देमोक्रेसी के नहीं समझेंगे तब तक आप जर्नलिस्स नहीं हो पाएंगे तो यह सब समझना पड़ेगा आपको की जर्नलिस्म की रिक्वाइर्मेट क्या है लेकिन इसके लिए पढ़ना बहुत पड़ेगा नए नए इंस्टिशूशन सा रहे हैं नए नए शोशल फेनोमेना एक नीती आयोग आया है प्लानिंग कमिशन से शिफ्ट होके एक नीती आयोगा है आपको समझना पड़ेगा कि क्या डिफरेंस है एक नया इंस्टिशूशन क्यों डेवलप किया गया है इसी तरह जूडिशियल प्रॉसेस तमाम नए नए केसे जा रहे हैं जिसको फिर से समझना पड़ ला है लिएजा आपकी पढ़ाई बहुत जादा होनी चाहिए इसमें मैं यही काऊंगा कि एक अच्छे समय पे आप जर्नलिजम जॉइन करने जा रहे हैं और इसको जो आगे करियर का है वो बहुत अच्छा है मासको मीडिया के साथ अपने नए जीवन की शुरुआत कर रहे हैं नए चात्रों को वरिश्च पत्रकार रहेंके सिंग की बाते सुनकर बहुत अच्छा रगा और उनकी बातों पर अमल करते वे आगे बढ़ने का चात्रों ने निश्चे किया तो आपने दिखा कि किस तरीके से वरिश्च पत्रकार रहेंके सिंग ने चात्रों के सवालों के जवाब दिये और उन्हें उजवल भविशी की उन्होंने शुप कामने दी आईए कारेकरम में आगे बढ़ते हैं और आप बात करते हैं अलका सक्सेना की जो की आज तक की सेंसास्तापक सदस्से टीम में रही हैं उन्होंने क्या कुछ कहा चात्र को क्या कुछ गुरु सिखाए आईए पुराना परिवेश बदन पर कुड़ता कंदे पर थैला तथा जेब में पैन वाला पत्रकारों का पारंपरिक स्वरूप अब बदल चुका है पत्रकारीता का बदलता सरूप चात्रों को इस फिल्ड की तरफ आकरशित कर रहा है आज की मीडिया में बहुत स्कोप है बस आपको चुनाव सही करना है आजकल इस छेत्र में आने वाले नए चात्रों से पूछा जाता है कि तुमें क्या बनना है तो अधिकतर चात्रों का यही जवाब होता है कि एंकर बनना है जबकि इस फिल्ड में एंकर के लिए कोई पोस्ट नहीं होती इस फिल्ड मार्केटिंग का स्पेंडिंग है वो किस तरह से बढ़ रही है यह भी एक किसम का मीडिया है तो मीडिया पहले की वक्त में और आपके वक्त में मीडिया का जो एक्सपेंशन है अथा है तो सब से पले तो इस बात पे आप सब लोगों को खुश हो जाना चाहिए और मातापिता को बहुत से क्यों करना चाहिए कि इस मार्केट इस हुज इस बिग और इस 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 फिल्ड पर एनम और रिसेशन का कोई इंपक इस पर नहीं पगडा है उज धिहान है कि जब बच्चे हमारे पास आते हैं और हम चाम उनों से एक कॉलम होता है उसे कहते हैं कि आप क्या बनना चाहते हो 98% लड़कियां जो female candidate होती है वो लिखती है anchor और good 50% लड़के anchor लिखते हैं मैं बता देना चाहते हूं कि मैं 95 से एंकरिंग कर रही हूं और मैं आपको बता देना चाहते हूं कि anchor नाम की कोई post किसी television channel में नहीं है anchor होता ही नहीं है anchor तो side job होता है anchor भी करते हैं आप उसके अलावा या तो आप reporter होते हैं या तो आप producer होते हैं या तो आप editor होते हैं या तो आप बहुत सारे दूसरे जो designation वो होते हैं उसके अलावा आप anchor भी हैं So anchor is not your designation or your main work. Anchor is something which you have some extra quality and if you can handle it you can become anchor also. Maasko Media के छात्रों के साथ अपना अनुभाव साजा करते हुए Alka Saxena छात्रों के सवालों का जवाब भी दिया एक छात्रा के सवाल का जवाब देते हुए Alka Saxena ने कहा कि शोशन तो हर फिल्ड में हैं तो इसका मतलब काम करना छोड़ दे तुम्हें एक और सवाल का जवाब देते वे ये भी कहा कि जिस चैनल का कंटेंट अच्छा हो उसी चैनल को देखना चाहिए साथी साथ ये भी कहा कि अगर चैनल पर कोई ख़बर गलत चलती है तो उस चैनल के एडिटर को उस गलती के लिए माफी माँंगनी चाहिए कि उस लाइन में लड़कों पर शोशन नहीं होता है, विल्कुल कोई जिन्दगी कि किसी भी फिल्ड में इस बात की कोई गारंटी नहीं है, क्योंकि समाज का एक हिस्सा है हम सब, और सारी आप मुझे बताएं, आप चलिए आपने तया कि आप मीडिया इंडस्टी में बहुत आप शोशन है, मैं नहीं जाओंगी, आपने तया कि मैं तो आइटी में जाती हूं, आप ग्यारंटी दे सकती है, वहाँ पर सोशन है नहीं, ये तो इससे तो ये जिन्दगी का एक हिस्सा है, अगर मैं वहाँ हूं तो मुझे देखना है कि मुझे मुकाबला कैसे करना है, म मुझे मुझे इससे कैसे लढ़ना है, मुझे अपनी जगां कैसे बनानी है, जब तक ये अविरी डे फाइट रहेगी, तब तक जो है, क्रेडिबल कंटेंट देखा जाएगा, अचा है, वह किसी भी चैनल में हो, छोटे चनल में हो या बड़ी चैनल में होता है कि कोई कि यूफो देखा गया कानपुर में, कानपुर में कुडन तस्क्री देखी गई, आप ऐसी ख़़रे कहां देखते हैं, मैं बहुत ही, मतला बड़े लेवल का नेटरवक है, उसके काफी सारे रिजिजनल चैनल्स हैं, नाम मही लेना नहीं चाहूंगा, उसने ख़़र तीन होना चाहिए, मतलब कोई, मेरे इसाब से एडिटर को इस पर कॉल लेनी चाहिए, अगर कोई फेक, कोई गलत ख़़र या कोई इस तरह का चीज अगर चैनल पे चली है, तो उसको एक कम से कम पट्टी चलानी चाहिए, मकर ये सेंस ऑ रिस्पोंसिबिलिटी है, जो कि पसंद आ रहा है, आपको उसे देखना चाहिए, दूसरी बात ये है, कि जिसकी क्रेडिबिलिटी है, वो अब भी लोग उसको ज़्यादा देखते हैं, जहां तक मासको मीडिया के ओरेंटेशन प्रोग्राम 2015 में आए, सबी चात्रों को उनके भविश्य के लिए सुपकामना देते वे, अलका सक्तेना ने कहा, कि इस फिल्ड में आने के लिए कॉन्फिदेंस के साथ-साथ पढ़ना भी ज़रूरी है, तो महीं मासको मीडिया के चात्रों क में आगे बढ़ने के लिए बहुत सारे टिप्स भी दिये. जो अभी मैं कहते हूं कि ऊच्छोम करायें, अगर वो अच्छे स्टूडेंट्स को निकालते हैं, कॉंपिटेंट स्टूडेंस को निकालते हैं, तो जो डिमांद और सप्लाइए का रेश्यो है, वो भी सप्लाइए कम हो जाएगी और दीमांद जयादा. लेकिन अब इसमे और उनको जवाब भी दिया तो आपने देखा कि किस तरीके से अलका सिक्सेना ने पत्रकारिता के गुर सिखाए बच्चों को और साथी साथ उनके उज्वल भविश्य के लिए उन्हें शुपकाम नहीं दी कारेकरम में आगे बढ़ते हैं और आपको दिखाते हैं कि अब राष्टपती इस्त्री शक्ती पुरुसकार से सम्मानित वर्तिका नन्ना ने क्या कुछ कहा और क्या कुछ टिप्स दिये बच्चों को पत्रकारिता में बहतर बनने के लिए आई आपको दिखाते हैं